हलो फ्रेंट्स वागत है आपका मेरे चैनल सी तू पटल टिप्स फो बुमेंट पे फ्रेंट्स मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि चीनी से आप कैसे ही घर पर बहतर स्क्रब कर सकते हैं ये बहुत ही नैचुरल है और इससे कोई साइड इफेक्ट नहीं है फ्रेंट्स घरेली चीज़े को उपयोग करके यदि आप अपने चेहरे को स्क्रब करना चाते हैं तो चीनी बहुत ही बहतर उपाय है आपके लिए तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप चीनी से घर पर ही कैसे अच्छा और बहतर स्क्रब कर सकते हैं और एक बहुत अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं फ्रेंट्स अगर आपको ये वीडियो पसंद रहते हैं तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें फ्रेंट्स स्क्रब करने से पहले सबसे पहले अपने चेहरे को साबुन या फेस पॉस से धो लें उसके बाद अपका गीला जो चेहरा होता है उस गीले चेहरे पह चीनी लेकर उसमें दो-तीन बूने नीबू के रस्की डालें और अपने गीले चेहरे पर उसे लगा लें लगाने के पvet度 कुछ देर रखें और फिर धीरे दीरे उस पह पर स्क्रब करें हलके हातों से धीरे-धीरे स्क्रब करते हूए, हलके-हलके मासाज करते हूए आप थोगा देर के लिए उसे तीन मिनिट के लिए छोग दें और उसके बाद आप नैचरल पानी से नॉर्मल पानी से उसको दो लीजे दोने के बाद आप देखेंगे एक बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा इससे आपके चेहरे के सारे ब्लैक हैल्ट ये सारी चीज़े निकल जाएंगी जो भी गंदगी होगी वो निकल जाएगी और आपका चेहरा ग्लो करने लगेगा फ्रेंस ये बहुत ही नैचरल स्क्रब है अगर आप अपने घर पर इसको करती है तो आपको एक रच्छा रिजल्ट मिल सकता है फ्रेंस अगर आपको ये वीडियो पसंद आयो है तो इसे लाइक कीजिए शियर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथी वैल आइकन को दबाईए तक इसतरे की वीडियो की नेक्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें